अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो जी आज मैं एक मज़ेदार सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ और आज मैं किसी का रेसिपी नहीं फॉलो कर रही हूँ, आज मैं खुद की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने लगी हूँ। तो जी आज मैं बना रही हूँ Soya Egg Vegetable राइस और यहाँ पे मैं बासमती राइस यूज़ कर रही हूँ। आप लोग चाहो तो कोई सी भी राइस यूज़ कर सकते हो। तो राइस को अच्छी तरह से वॉश करके मैं टेन से फिफ्टीन मिनट्स के लिए भिगो के रखूँगी और सेम प्रोसेस में सोया चंक्स को भी मैं वॉश करके भिगो के रखी हूँ फाइव से सिक्स मिनट्स। और यहाँ पे कुछ वेजिटेबल मैं कट कर ली, कुछ मैं फ्रोज़न यूज़ करूँगी तो वो मैं बाद में दिखाऊँगी, अभी फ्रीज़र से मैं निकाल नहीं सकती हूँ। तो यहाँ पे मैं आलू के साथ सोया चंक्स को सॉल्ट एंड पानी डाल के बॉईल करने के लिए रख दी और यहाँ पे मैं एग को फेंटा के रखूँगी। तो एग में मैं मसाला कुछ ऐड नहीं करूँगी, यहाँ पे सिर्फ मैं salt and black pepper powder add कर रही हूँ। आप लोग चाहो तो कुछ मसाला ऐड कर सकते हो, बट मुझे अच्छी नहीं लगती है। तो मैं जिस तरह से बना रही हूँ ना, इस तरह से आप लोग एक बार बना के देखना, होप करती हूँ बहुत ही अच्छी लगेगी। तो राइस हमारा भीग चुकी है तो मैं राइस को बॉईल करने के लिए रख दी और राइस में मैं सॉल्ट, तेज़पत्ता एंड खड़ा मसाला ऐड की। राइस हमारा बॉईल हो चुकी है और दूसरी तरफ हमारा सोया चंक्स एंड आलू भी बॉईल हो चुकी है। तो मैं स्टेन कर ली सोया चंक्स एंड आलू को और राइस का जो पानी है वो भी मैंने स्टेन कर ली। और अभी मैं फ्राई पैन में घी ऐड करके एक का एक भुजिया बना ली, वो मैं निकाल ली। फिर मैं फ्राई पैन में घी ऐड करके काजू एंड किशमिश को हल्की सी फ्राई कर लूँगी, ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। और घी का क्वांटिटी मैं थोड़ी कम ही रखूँगी, हेल्थ का भी मैं ख्याल रखती हूँ खुद का, तो आप लोग चाहो तो घी का क्वांटिटी भी ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं कटी हुई अनियन डाली हूँ और साबित ग्रीन चिली, तो इसे मैं सौटे कर रही हूँ, ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी। और यहाँ पे मैं शिमला मिर्च, गाजर, जो जो वेजिटेबल मेरे पास अवेलेबल है वही मैं ऐड कर रही हूँ। आप लोग चाहो तो अपने चॉइस से कोई सी भी वेजिटेबल ले सकते हो। तो मटर एंड टमाटर ये सब मैं थोड़ी सौटे करूँगी, ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी। वेजिटेबल को ज़्यादा फ्राई नहीं करनी चाहिए, ज़्यादा फ्राई करने से ना वेजिटेबल का जो न्यूट्रिशन है वो ख़त्म हो जाते हैं और कलर भी साथ-साथ एकदम ख़त्म ही हो जाती है। तो यहाँ पे मैं सॉल्ट एंड शुगर ऐड की, आप लोग चाहो तो शुगर स्किप भी कर सकते हो, बट इसी राइस में ना थोड़ी स्वीट टाइप्स की अच्छी लगती है। और मैं बॉईल किया हुआ आलू एंड सोया चंक्स ऐड की और कैबेज ऐड की कटी हुई। आप लोग चाहो तो कॉलीफ्लावर भी ऐड कर सकते हो, बट दो दो कैब, दो दो गोभी एक साथ अच्छी लगती नहीं है तो मैं इसीलिए कैबेज ही आज ऐड की। और यहाँ पे मैं ब्लैक पेपर पाउडर ऐड की और मसाला कुछ भी नहीं जाएगी, दैट्स इट. हल्के हाथों से सिर्फ मिक्स करनी है। तो थोड़ी थोड़ी मैं जल्दी जल्दी में दिखा रही हूँ तो थोड़ी थोड़ी प्रोसेस शॉर्ट हो रही है, आप लोग अपने हिसाब से कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं फ्राई किया हुआ एग एंड काजू एंड किशमिश ऐड कर दी वेजिटेबल के साथ। तो इसे मिक्स करूँगी हल्के हाथों से। आप लोग चाहो तो कुछ सॉस भी ऐड कर सकते हो, लाइक सोया सॉस या फिर टोमेटो सॉस, बट मैं ये सब कुछ भी नहीं ऐड कर रही हूँ। तो कढ़ाई में मैं थोड़ी सी घी ऐड की, आप लोग देख पा रहे हो या नहीं पता नहीं, थोड़ी कम क्वांटिटी में रखी हो ना तो इसी वजह से मैं बता दी। और वेजिटेबल ऐड करके हल्के हाथों से सिर्फ मिक्स करनी है और कुछ भी नहीं। बहुत ही इजी है ना। तो हमारा soya egg vegetable rice almost done हो चुकी है। तो कलर आप लोग देख सकते हो राइस का, बहुत ही कलरफुल बनी है राइस हमारा और बहुत ही प्यारा सा लुक आ रही है राइस में। तो अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू फॉर वॉचिंग.